आपके स्टोर से सामान ग्राहक तक झटपट पहुँचाने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
तो बिनौला खल का दिसंबर वायदा देख रहे हैं कि 2733 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। हम देख रहे हैं कि बिनौला खल का वायदा बाजार आज भी हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन भी 2800 का लेवल तोड़ने के बाद 2700 के घरों में ट्रेड करता नजर आ रहा है। लेकिन बिनौला खल में जो एक्सपर्ट्स अभी हाल फिलहाल में बता रहे हैं कि तेजी का ही रुझान है। तेजी का रुझान क्यों है, इसके भी काफ़ी सारी वजह हैं। एक तो ये है कि बिनौला खल की अब कहीं ना कहीं इंडस्ट्रियल डिमांड निकल के सामने आ सकती है और जो डिमांड होगी वो स्पेशली पोल्ट्री से और डेयरी सेक्टर से निकल सकती है। पोल्ट्री सेक्टर में पशु चारे के रूप में बिनौला खल का इस्तेमाल किया जाता है और डेयरी सेक्टर में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। दूसरा, जो पाउडर्ड मिल्क, जो पाउडर मिल्क होता है उसकी भी कीमतों में तेज़ी देखने को मिली है, जिसका असर कहीं ना कहीं बिनौला खल की कीमतों पर पड़ता नजर आ सकता है। और बिनौला खल इकलौता ऐसा पदार्थ है जो दूध में फैट की मात्रा को बढ़ाता है और जिस दूध में फैट की मात्रा ज़्यादा रहती है उस दूध की डिमांड भी ज़्यादा रहती है और उस दूध की कीमतें भी ज़्यादा मिलती हैं। तो पोल्ट्री की तरफ से, डेयरी की तरफ से बिनौला खल की जो इंडस्ट्रियल डिमांड है वो कहीं ना कहीं निकल के सामने आ सकती है, जो बिनौला खल की कीमतों को ऊपर में लेके जा सकती है। आपको बता दें कि बिनौला खल में, बिनौला खल के अलावा भी और इसके ऑल्टरनेटिव्स होते हैं, लेकिन उनमें फैट बढ़ाने की क्षमता नहीं होती है, उनमें प्रोटीन बढ़ाने की क्षमता होती है। तो इसलिए बिनौला खल की जो पूछ परख है वो थोड़ी ज़्यादा हो जाती है। फिर दूसरा, जो बाकी डीओसी होंगे, जो बाकी खल होंगे, जनवरी, फरवरी, फरवरी या मार्च तक, अगले साल की बात कर रहा हूँ मैं, ये फरवरी 2022 या मार्च 2022 तक बिनौला खल की जो इंडस्ट्रियल डिमांड है वो काफ़ी अच्छी देखने को मिल सकती है। और बाकी खल के आने से पहले, जैसे sarson खल हुआ या बाकी खल हुए, बाकी डीओसी के आने से पहले ही बिनौला खल की कीमतों में काफ़ी अच्छा उछाल देखने को मिल सकता है। अजय केडिया के मुताबिक बिनौला खल, अजय केडिया के मुताबिक बिनौला खल मार्च 2022 तक आपको 3800 से लेकर 4000 तक के भी लेवल्स दे दिखलाता हुआ नजर आ सकता है। बिनौला खल की कीमतों में काफ़ी शानदार तेजी देखने को मिल सकती है और बिनौला खल उन कमोडिटीज़ की लिस्ट में शामिल हो सकता है जो आपको 2022 में अच्छा मुनाफा देते नजर आ सकते हैं। तो अभी जो लेवल है वो इतना ही देखने को मिल रहा है, लेकिन दिसंबर के अंत तक या जनवरी तक बिनौला खल में धीरे-धीरे तेजी बननी शुरू हो जाएगी, इंडस्ट्रियल डिमांड पिकअप होनी शुरू हो जाएगी, जो कि मार्च 2022 तक इतनी बढ़ जाएगी कि 3800 से लेकर 4000 तक के भी लेवल्स बिनौला खल की कीमतों में देखने को मिल पाएंगे। तो ओवरऑल रुझान बिनौला खल में अभी हाल फिलहाल में तेजी वाला रहने वाला है।
आपके कारोबार के लिए फंड और लोन जुटाने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।